बाई और बैनों मात्री सक्तिको नमन हमारा परम सौ भाग्या है और मैं मेरी भाषा में बात करूं तो हमारा आज का दिन आज का सुर्योद है बहुत अच्छा हुगा है कि हमारे को अनुभवी ज्यानी पुरोश अध्यात्म विज्यानी जो की अनुभव वानी अपने दर्शन से ज्यान से समझ करके जो बात बताते हैं और धस्टी परिवर्तन की बात करते हैं वो कोई धर्म का परिवर्तन नहीं करते हैं कोई भी घर चोड़ने का परिवर्तन नहीं करते हैं दंदे की बात जो संसारी का मारा सेट अप है उसको कोई परिवर्टन करने की त्याग करने की बात नहीं करते हैं वो तो सिर्फ कहते हैं wrong belief को अटाक करते हैं right belief करो जिसको art of reason कहते हैं बहुत simple है और simple में भी सिर्फ दो बाते हैं कि जो कुछ भी आपका पांच इंद्रियों से मन वचन काया से जो भी आपका हिसा भुगतान प्रवर्टी जो चल रही है वह सारा परिणाम है और आपका जो अस्तित हो है शुदात्मा का है यानि मन वचन काया से मुख ऐसा मैं शुदात्मा हूँ ये दो बात हैं द्रस्टी में बिठाने की कह रहे हैं सवामी जी आपका बहुत भुट दन्यवाद. सभी शोताओं की तरफ से आपके प्रतिक टेखेता, अभिवादन, सत्कार, जै सची दान, सवामी जी अध्यात्म विज्ञान जो की प्योर्ली विज्ञान है, विज्ञान इसलिए है कि ये अज्ञान का नास करता है और relative ज्ञान को भी अज्ञान का रूप देता है यानि यह एक बहुत ही अध्यात्म ज्ञान एक सुन्दर मार्ग है मुक्ती का मार्ग है यह सनातन सत्य है तो अब हम सनातन सत्य जो आप कहते है यह खुदरत, खुदरत की रचना का अब उस्ञान का अधार की पॉस्ट किजिये कि खुद्रत क्या है, खुद्रती रचना क्या है, खुद्रत का कानून क्या है, ताकि लोगों को जान करी तो विले, तो अध्यात्म विध्यान की दरस्टी से बताई है. और शुच्छे के अंत Inter आया हुआ सब जोका मनों चत्वा से बना हुआ है, और शेत्वा से बहार कोश नहीं है। और इसलिए बेताने में भी लिखा है पिंडे सो ब्रह्मान्डे और पिंडे सो ब्रह्मान्डे तत्वर उसे कोई हतर नहीं है तत्वर एक ही है ब्रह्मान में होई पिंड में है और पिंड में होई ब्रह्मान में है मगर जो लोग ये सना तत्र को जान दिया, जिससे अवस्तायब बन दिया, उसके से कुद्रती कानून को जान दिया, जिस कानून के आधा से कुद्रती रचना होती है, तो तत्र और कानून जान दिया, फिर उसको मालून पता है, कि ये दुनिया कुद्रती थी है और रहेगी, हमारा मरचलत अंगी थाल हो रहेगा हम तो बुक्तान करते हैं कमाली की उस्थ में पुद्रका रहेगा तो फिर अपने हप व्यक्ति के द्रश्टी में से मोख्षदम होता है कि मेरे कुछ चुनिया में इसकुछ पाना है और जो पाया है वो चला जाएगा यह दोनों पर नहीं रहेंगे क्योंकि पाना है बिना हिसाब तो मिलेगा नहीं और अगर पाया हुआ चला जाएगा तुम तो खुद्रका था तुम को तो भुकतान के लिए मिला है माली के लिए नहीं भी जाएका अब इन बीट्मिन यूजर है मावल्र नहीं है तो जों सबस्थर पहली बात चे सनातल उततों से पुद्रक बनी है वो उख्षे सनातल क्या है एक रतों है आत्मां क्योंकि चेतन का जन्म जिवन नहीं है इसको आत्मा भी बोल सकते हैं जो सब के अंदर है कोई उसको माने या न माने चेतन के पास ही ग्यान है चेतन के पास क्रिया करने का मोह नहीं है मगर चेतन की हाज में कर्म बनते हैं और कर्म निकलते हैं चार्ज भी होता है लिश्चार्ज भी होता है कर्म बनते लिए और कर्म समादी भी होते हैं बिना चेतन की हाज में कर्म बनते हैं नसमाद भी होते है कर्म अगर आत्मा नहीं इसको बना बिश्फंता है शरीर ऑर कर्म की नहीं कर साथ है तो बिना आत्मा की हाथ कर्म बाइथरी में बर्atार नहीं गर मगर आत्मा is a catalyst all time दूसरा है जढ़त जढ़त हो वो जड़तत्व क्या है ये पांच इंजलियों से जो दुनिया अच्रुटिया भूमे आती है सरीर सहीद ये सब जड़तत्व है जड़तत्व का बगता है जो अबस्ता पर्मानों से बही है उसकी उत्पत्ति और नास है उस सब जड़तत्व का बगता है ततत्व का नास नहीं होता है, अवस्ताव का नास होता है, मगर वो अवस्ता तत्व से बनी ही है, यह सरी ततत्व से बना हुआ है, अवस्ता के रूप में टेप पर दिये, ततत्व के रूप में नेंडे, जो मकान मकान सब दिखता है वो अवस्ता है, ततत्व में नेंडे, अ तो दूसरा है जड तत्वा, पहला चेतन तत्वा दूसरा जड तत्वा, तीसरा तत्वा है गति सहायक, जड तत्वा को गति देने के लिए गति सहायक है, जड तत्वा जो अवस्ता के रूप में है, इनको गति चाहिए, जिसे पुरुत्वी गुमती है, गरह गुमते है, नक इसा पुश्या गूम्ता है इनसान गूमता है और सरीर के अंदर ब्रेदेंग ये सब कुछ मुझेंट है हाद पाउं बिलाना चलना दौना काम काज करना इस भी मेंट है और मुझेंट है तब लाइब लगता है सब्सक्राइब को गति देता है और तबी मुव होता है मगर यह तत्वा है अवस्ता के रूल है तत्वा के रूल है और पुरे ब्रह्मार के यह तत्वा चाया हुआ है एक जगापे नहीं है हर जगापे सब्सक्राइब टोनों को रिलेटेडिड है अगर सडक सsted सायथ है तो उसको चलने बारे वाहन और इंसाँ गत्ति सायक अगर हमारे बोरी के ओर गन स्थितिसायक है तो बॉर्ण सप्पेस है वो सितिसायक है और अवस्थाया गत्तिसायक है तो बात को यह समझना है, यह बहुत बहुत जुशाल प्रश्टे से ज्यान को समझना पड़ेगा, एक छोटे छोटे जुटे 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 से यह बात समझ में नहीं आएगा, तो ब्रह्मान के अंदर स्पेस क्या है, स्पेस है, तो इसके अंदर गतिसायत होता है, स्पेस मून नहीं करते हैं उसमें अवस्थाय सांधने जीव ग्रती मून करता रहेगा तो स्थिति साहर और गति साहर पांच बाता तो है समय टाइम या कालता तो कालता तो का मतलग क्या है वो लाइफ इसाइट करता है कितने साहर के कालता तो कोई भी नए व्यति को पुरान करना कालता काम है जन्म देने वाले को गुच्दि देना कालता काम है बीज को खर देना कालतत्र का काम है समय तत्रों और समय तत्रों नहीं होता है तो उसको नाप नहीं सकते है और इसलिए कर्गों की भुतान भी समय तत्रों से जुन्यू कम भी लेगा जीव के वल क्यानापरा करेगा तो उसको ब जाएग तो नहीं पूँए तो समय तत्वा होगा ही जब समसार से आत्मा जब Prem से चले जाता है वहां समय तत्वा नहीं है जरूर भी नहीं है क्योंकि अवस्ता भी नहीं है तो कहने का मत्रब इस समय तत्व हर अवस्ता को नापन में समधिन में सहायत बनता है मगर तत्व पर्मेंन तत्व के साथ जो भी अवस्ता टेप बनता है और चठठा और अंतिम तत्व है स्पेस जिस स्पेस के अदब ये पूरी ब्रह्मार कहौया Film के कहौन आक्टिविटीजकर वह चलती रहती है चलती रहती है उसमें एक्टिविटीज 마음에 च्रॉट वह रही है सबी ऑक्टिविटीज का क्रीएटर हुद्रत है सभी एक्टिविटिस का क्रियेटर खुद्रत है और सभी एक्टिविटिस का आंग भी खुद्रत लाता है मगर ये संसार के अंदर ये दुनिया के अंदर दो प्रकार की एक्टिविटिस है एक नेचरम नेचर जैसे सुरिय चद्र, अमास पुनब, भरती ओठ, दिल रात, थंदे गर्भी बारिस ये सब का संचारक उद्रत है, वो नेचरल नेचर है नेचरल नेचर का मतबता है, अपने आप होना इसमें कोई बाहिया, एविडेंस की जरुरत नहीं पड़े है और दूसरा अननेचरल नेचर है, अननेचरल नेचर का मतबता खुदरत अपनी वर्जी से नहीं बना सकी है मगर वो आपके कौज के उपरे फेट देगी, तो अननेचरल नेचर होगा कुदरत स्वयम्ग आपको कोई भी अवस्ता दे सकती नहीं है देने वाली वो है, मगर कौज के उपरे फेट आदे होगा तो इसलिए यह आध्यात में भी ग्यार के अंदर, हम जो छे तत्व की बात करते हैं दूसरा है घर तत्वो, था धिस्टो, पान्च माह समय तत्वों और शटाए सपेश ये 6 तत्वों से दुनिया बनी है और 6 तत्वों से दुनिया चलती है मगर लोगों को छे तत्व समझने नहीं आया इसलिए आप जन्दाने का ये दुनिया भगवान ने बनाई और भगवान चला आते है क्योंकि विज्ञान समझने नहीं आएगा तो रिलेटर सथी ही बताएगा और कोई आपसर नहीं है तो ये सबसे पहले समयागा है छे तत्व हम अब यहां बैठें यहां भी छे तत्व है जड़ तत्व है सितिसा है टाइम है और स्पेस दुनिया की कोई अवस्ता छे तत्व के अलावा नहीं हो सकते छे तत्व से नहीं अवस्ता बनेगी इसे लिए यह छे तत्व का इपोर्टन आज्टम विया है चे तत्व का एक नाम है छे तत्व का एक नाम है कुद्रत और इसे लिए यह तो कुद्रत की बाद में अबी अभी ऑद्रत काारून क्या है पुद्रत कानूम का बड़ुता है, सबके लिए एक हों। जैसे देन रात होता है, तो क्या एक व्रक्ती और दुसर्वर्टी के लिए अलग लग हो सकता है? थन्डे गर्मी पारिस के वास्ता अलग लग सकती है? नहीं हो सकती है। पुनम अमाज सब के लिए अलग लग हो सकता है नहीं हो सकता है भरती ओर होती है वो लग लग हो सकता है नहीं हो सकता है यह हवा पानी पुराग जिस परकार से पुद्रत अब को बाइट करती है इस सब जो हम मिलता है इस सब कानून से मिलता है किसी की मर्जी से नहीं नहीं त तो उद्रत का कानून का मज़ लगता है, वो कानून सब के लिए एक था एक है और एक तही रहेगा, मगर वो कानून समझने के लिए है, हमारे पास विशाल रष्ठी चाहिए, कि कुद्रत कानून क्या है, आम इंसान के लिए, मैंने आगवे एंसाम पर दिया, उसके अलावा, कुद्रत का कानून ये है, व्यक्ति को जन्म देना, जीवन देना और मुर्तियों देना, कर्मों के लिए, ये कुद्रत का कानून है, कर्म का सिधान को कुद्रत का कानून है, उनर जन्म का सिधान को कुद्रत का कानून है, कोई जीव को जीवित रहने के हवा पानी खुराख देना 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 ख कानुन के बाहर एक स्वास भी ने ले सकते हैं। इतना जड़वे सला कुल्प का कानुन है। ये दुनियां के अंदर जहां तक अग्यान है। जो दुनिया गुद्रत की थी, गुद्रत की है और गुद्रत की पास रहेगी। गुद्रत का है, ऐसा जहां तो नहीं देखेंगे, वहां तक आपके पाग्यान रहेगा, राधिवेश होगा, कर्म बनेगा, और जन्म बने के चकर्गर में गुमना भी पढ़ेगा। और कोई आप्शन नहीं है। तो एक कुद्रत का कानुन माने या न माने सब के लिए एक है अगर में राम को मानता हूं कर्श्ट को नहीं मानता हूं तो अपसन है, अगर मैं राम को मानता हूं कर्श्ट को नहीं मानता हूं तो अपसन है, अगर मैं राम को मानता हूं कर्श्ट को नहीं मानता हूं तो अपसन है, अगर मैं राम को मानता हूं कर्श्ट को मानता हूं त इसलिए कोई भी अवस्था छे तत्व से बननी ही अवस्ता… रशना कुछied क कि यह हमारे मन जन पाया है हम पहेंगे व्यवास से माता पिता जर्जन जन यहा बोल सकते हैं वास्तों में यह कुद्रतर रशना है तो कोई भी अवस्ता जर्जन से मौत कि इसी की ही अवस्ता पुद्रती रचना से बाहर नहीं हो सकती है तो जो दीखता है पांच इंड्रियूंसे और एंड होती है मगर तर्ट्व के पर्मनेटे रों और कानूं के रुधे रचना देखना वह अमारी दृष्टी वोनी चाहिए सब अबस्ता अगर लागतों लोगों का जन्न होता है तो भी पिद्रत्रत रतना है क्योंकि जन्व जीवर बुट्यों इससा कुद्र के आ रहे हुआ हूं हम बावार से संक्या कम ज़्यादा हो यासा बॉल सकते हैं वास्त पर कम ज़्यादा होती नहीं है अवस्था परिवन्टल होती है इसे लिए या अध्यात्म क्यान जन्न से मौत तक मर्वचन काया सभी अवस्ता मर्वचन काया उनकी सभी अवस्ता और पार्च गनानी उसे अलोगों में आते पूरी सुष्टिकों अध्यात्म क्यान पुद्रती रचना ही मारे है और इसलिए अगर हम खुद्रती कानूर और पुद्रती रचना को किज़ची में रखके जीवन जीएगे तो हमारे जीवन में अभी कोई नहीं दिक्कत आना है वो सो संभव नहीं है तो इसलिए मैंने कहा यह आध्यात्म गियार को समझना है तो खुद्रती कानूर स्वामी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद इसका नाम कुद्रत है और यह कुद्रत की रच्ता है और कुद्रत का कानून जैसी करनी वैसी बढ़नी जैसा करोगे वैसा पाओगे यानि आपके करमों के अन्रूप जो है आपको फन मिलेगा यह नेचुरल कुद्रत है सूर्य चाहांद यह रितुएं यह अपने इसाब से होती है यह सारी कुद्रत की बात आप ते कही और सबसे बड़ी बात आप ते यह बताई कि कुद्रत की रच्तार कुद्रत के कानून को मानते हैं तो यह हमारा अग्यान का नास करने वाला है और इस कानून को क्योंकि इसके प्यांड कोई है ही नहीं यह तो सुप्रीम है उसको हम नहीं मानते हैं उसका पालन नहीं करते हैं तो यह हमारा अग्यान है तो रास्ता आपको ढूणना है कि आप अवागमन करना चाहते हो, मुक्त होना चाहते हो, उसके अनुरूप अपनी द्रस्टी में ज्ञान दर्शन में पिट की दिये चीज़ को, बहुत-बहुत धन्यवाज स्वामी जी आपका जयी सचीदाना, जयी सचीदाना